तो सीधे तोर पर सड़कों पर किसान अभी भी जसके तस हैं लेकिन सवाल यही कि समधान निकलेगा कैसे सीधा रुख कर रहें अपने महमानों की तरफ आपको बता दे आज हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए जो महमान जुड़े हैं वो दवेंद प्रवुक चोहरा और पश्मी उत्तरप्रदेश की सियासत में अच्छा रुत्बा भी रखते हैं साथ साथ हमारे साथ लाल टोपी में आज अभिशेक वाजपई दिखाई दे रहे हैं समाधवादी पार्टी का पक्ष रखेंगे अभिशेक वाजपई नई बारी शुरुवात कर रहे साथ ही मेरे साथ राहुलाल जुड़ चुके हैं राधनेतिक मिलिश्चेशक जो की अपनी बेबाक राय के लिए तमाम न्यूस चैनल पर आप इन्हें देखते हैं सुनते हैं राहुलाल भी मुझे जॉइन कर चुके हैं साथ ही सौामी जैसवाल जी हमारे साथ जुड़ साथ ही पंडित जी मेरे साथ जुड़ चुके हैं जो की किसान नेता हैं भारते किसान यूनियन से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले मैं चर्चा की शुरुवात परमुक सहाब आपसे करना चाहूंगा अगर मेरा ओडियो आपको आ रहा है मांग की जा रही लखीमपूर खीरी पर भी चर्चा आज हो रही है मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि लखीमपूर की चर्चा करने वाले वो लोग शायद ये भूल रहे हैं कि जिसनी लखीमपूर के किसानों से बात हुई थी जिन परिवारों में घटना घटी थी तो वहाँ जब मु लगे कि हमें जो अपना जो दूसरा रूपर दिखाना है तो अगर इतनी ही बात थी तो उस समय फैसला करने की क्या जल्दबाजी हो रही थी उस समय तो मुझे लगता है हमारे जो भाई है राकेश जी उस समय मंच पर बैठकर बहुत अच्छे से बात कर रहे थे दूसरी ब भाई हैं मैं नहीं ने कार सकता हैचाए उन्हें भार्मिटी किया गया हो जह सब्सक्राइब बहुत नहीं हैं जो उस सब्सक्राइब हरे हैं हो अभी नेता के साथ-साथ बड़ा बिजनिसमेन हो उद्योग पती हो कोई भी किसी लाइंस हो या आम नागरीक हो वो सब किसान से कहीं न कहीं किसी न किसी परिष्ट मुवी से तिलब जी जुड़ा हुआ है तो किसान इस बेस के लिए भारत के लिए स्टर्वों पर यह है उ परमुक साथ यह कह रहा हूं कि किसान जो मारे गए हैं उनको मुवादा मिलना चाहिए या पिर नहीं मेरा सवाल बिल्कुल सीधा था उनको तो इस बात का बड़ा दूख हो रहा है कि आम आदमी बड़ा इससे संतुष्ट हुआ है कि मानने यह परदान मंतरी जी ने लाब हो यह लुकसान हो जिनकी पर्तिसत आबादी उस्तर प्रदेश के लेगा पूरे देश में उन सब कही न कहीं किसी न किसी रूप में य किसान मिल्के फायजा था लेकिन फिर किसान को मुझे घुमा ही है मेरा सिधा सवाल है मारे जान किसान को मुझे घुमा क्यों रहे हैं मैं एक चीजा किलियर कर रहा हूं मैंने तो इस परस्ट मुआप इस बात की तिलग जी मैं कह रहा हूं कि लखीन पूर की घटना का जीकर आपने शुरूग बिलकुल कहा डिवेट में बैट कर और जब वहां समझोता हुआ तो उसे कराने वाले कौन लोग थे उनका नाम बताओ के मुली ज़रा वो मौज़ा से हुआ या नहीं हुआ अगर वाकेश टिकैस जी उसी समय ये कहते हैं वहां से उठकर कि ये तो सफपर रात होई है फिर तो वह पुलिस कर्मी जो भायल हुए थे लाल के ले पर जो ज़ंडा चड़ाया रहा था या जो हट्याया हुआ या तमाम राने तिक दल गए ले या आपने समझोता कर वाल या पर्मुक साहब टेबल पर बिठाया क्योता समझोता करवाने के लिए आप इन्हीं कोई तो खाली स्थानी कह रहे थे पाकिस्तानी कह रहे थे और आप उनसे टेबल पर समझोता करवा रहे थे और आज आपके रहे हैं मैं कदम पीछे खीच लिए मुठी बर किसानों के लिए या तो वो फैस्वा सही है या फैस्वा सही है एक बात और मैं आपको इस प्रश्ट कर रहा हूं व्यक्ति विशेश के बयानों पर लोगों ने सरकार के लिए बड़े नेताओं के लिए और माननी ये प्रधान मंत्री और देश के ग्रह मंत्री और माननी ये जो है किरिशी मंत्री या माननी ये सुप्रिम पावर है उसको भी लोगों ने नहीं बखता तर जाकर किसी ने गला खालिस्थानी तो यह किस ने बोला यह किस ने बोला साथ आपने बैट के बार बोला इनको कि यह फंडिंग नहीं है कि आप पर्मुक साहब आपने नहीं बोला क्या मैं इसर कर देना चाहता हूं कि माली तरह कि जैस के प्रदान मंत्री जok पौच में जाहिए ऑर बार्वांफित बड़ापित है तो हम सब्सक्राइब जाकि विशेश की बात करो ऀर्म विशेश की बात करो प्रदान मंत्री है सुप्रिम कोट का मैंने जिकर किया कि मानूं यह सुप्रिम कोट दुनिया का सबसे बड़े लोक्तंतर का सबसे बड़ा कोट है अज बदल रहे हैं अज पंडिजी बगेट आप बताईए यह आज दोरा पापित क्यों नहीं दे रहे आप लोग वजा क्या है एक तरफ आप कह रहे हैं कि हम टेबल पे बात करेंगे और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि बीजेपी को हराएंगे मतलब क्या है पंडिजी किसानों का स्टैड क्या है पंडिजी का ओडिओ नहीं आ रहा लेकिन एक बात यहां सीरे तोर पर मैं इस बात को समझना चाहूंगा अभी शेक वाजपई क्या आप लोगों पर जो आरोप लग रहा है कि आप लोग चाहा रहे हैं कि इस पूरा मसला जो है आंदोलन जो है वो लंबा खिचे तो ज़्यादा सियासी फायदा मिलेगा तो भाईया लंबा खिचने दो दिलग जी ये आज वो लोग बोल रहे हैं जो चुनाओ के मद्दे निजर ऐसा फैसला लेते हैं जब चुनाओ होने लगे तो जब उनकी सीटे कम आने लगे हर जगे से वो हार खिq विचार आए कि आज हम किसानों के हक में पैसले ले लें कि आए अंदोलन कारियों को पर जीवी की पर जीवी से तुना की थी आघ डिया यहाँ तक कि शर्मसार होना पड़ा इस पूरे उक्तरपतेशंव और तेस को कि सारे किसार भायों को कि जिननों ने उक्तरपतेशंव तेस का पेटपाना उनको कि यह चुनाब तक चलना चाहिए आंदोलन क्यों गुमाया विश्वाइट पर इंदिया क्या आप्या क्या आप यह चाहरे कि चुनाब तक आंदोलन चलना चाहिए अगर आपको तो मेरा सवाल यही है कि कानून वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं आप यहीं तो नारा लगा रहे थे और आज आप अपनी मागों को बढ़ाते जा रहे हैं तो फिर रास्ता निकलेगा कैसे अब जो आपने का था कि यह बाते क्यों प्रदर्शन प्रणारा नहीं है कि अपनी बात की तबने उसको इतना तरीव को शुरू से अनोलन को विभिन करने की सब्सक्राइब करने की सब्सक्राइब अब दूबेट वर्यान ने और रहे लोग का वाज अब फिर से वाधी बात सब्सक्राइब अब जब आते थे तुम को पहले वाजना करते भी अब अच्छाओ कि अच्छा कि अ ने इस सरकार से बात करोंगे या फिर बी जय पी को चुनाव हरा होगे आप पंडे जी ये बताइए ना आप बीजे पी आपको रहता है ये रास्ता निकले का कैसे है अब डेखे रास्ता तो यह इंट निकलेगा कैसे हां अभी मैं किसान अंदोलन जो हमारा दिल्ली जनतर मंतर पर तीन कॉंग्रेस के पंजाब के एंपी हैं हम भी वहीं सहोग करके अभी भी मैं जनतर मंतर पर ही उसी अंदोलन में बैठाओं और आपको बताना चाह रहा हूं कि अब तो रास्ता आई उट पहार के नीचे कम से कम प किसान मानने लगे कि मुठी बर किसान लोग व्यापारी है खालिस्तानी पाकिस्तानी आतंगवादी है और यह कहते रहें लेकिन जब पांच राज्जों का चुनाओं का भय ऐसा सताया और उप चुनाओं में हिमाचल में जैसे पांग्रेस में चार सिट जीता राजस्थान जैसे सबसीडी डीजल पेट्रोल का 120 रुपया हो जाने पर 5 रुपया 10 रुपया कम कब दिया गया अब इनका आईडी रिपोर्ट आया कि यह 500 राज्जों से इनका सफाया होने वाला है तो किसान को पहले किसान नहीं मानते थे खलिस्तानी पाकिस्तानी आतंगवादी खई कवर सुआर साथ सो किसान के सहादत के बाद अब पर्धान मंत्री जी पुड़े देते हैं अपने बील को फार कर फेख दिये तो यहीं लोग बोल रहे थे कि इस संभिधान का किस तरह से मठ्या पिलीद कर रहा है और संभिधानिक तरीके से बील को अपने ही सरकार के बील का फार्ड है और जब पार्लेमेंट में एक दोनों पार्लेमेंट में बील पास किया गया उसको बिना टाइबनेट मीटिंग का परधान मंत्री ने तुरंत एलान कर दिया जब कि मुझे यहां ने चावला जी आपके बील पार्ड पार्ड श्रकार ने लिए जब कि मुझे यहां ने चावला जी आपके साथ मने कितने बाल डिबेट किया तीस जन्वरी को परधान मंत्री जी ने कहा था कि केवल एक खॉन कॉल के दूरी पे हैं किसान और 19 नॉम्बर पर यह लिए लिए जा रहा है ओगी किसानों से बिना किसी वारता के आपने लिए मैं तो आपके चैनल के माधवन से यह डिमांड करूँगा कि उनकिसान परिवारों को पाच-पाच करोड़ का जी एक तरसे कम से कम मौबदार ऐसी होनी चाहिए और अगर यहां के वीपक्स इसको रह जीते हैं कि मर्स का मुद्दा नहीं बनाएगा तूं तो वीपक्स की उ प्रणा गई होगी लेकिन हमें तो यह लग रहा है चावला साथ कि प्रणार मंत्री और भाटी इनका पार्टी तपस्या के वाई चुनाओं जितने के लिए करती है इनको लग रहा था कि हां इनके तपस्या में को इनको कमीर हो जाए चुकिया आगे पांस पांस राजियों कि यह सबीरानेति दल जो है कि सीने में किसान है चावला साथ देखें जब भी कोई विपक्स राए आप देखिए अगर आप 2014 से पहले रेखेंगे तो यहां पर जो किसान नेता भी बैठा हुए है भारती जंता पार्टी के तमान नेता उसकों के मुद्बाक उठाते तो यह तो भारती राजिती के गंदर समस्या है जो व प्रटी के पास आ रहा हुए जंतर मंतर पर पंजाब के तीन सांसद और विदायक और हम लोग भारती राष्टे मज़ूर कॉंडर्स इंटर के लोग अभी विमैं जंतर मंतर पर वेशी किसान आंदोलन का एक साल हम लोग का 6 दिसम्बर को होगा और उसके बाद जिस तरह सा जमीन अधिक रहन बील को राहुल गांदी ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लेकर और जिस तरह से किसानों का मुद्धा जब जब हुआ राहुल जी विपक्ष की भूमिका को निबाते हुए प्रियंका गांदी ने उत्तर पर देश में किसान के इुरिया के लिए लाइन में बदल जाता है आंकार और जिस तरह से इंका आंकार का भड़ा हुआ है पीड़ा वाजी दिखाई देती है कॉंग्रेस की आप जिस तरह से एक किसान एक साल से आज धूप और ठंड और घर्मी में तडपते हुए 700 किसानों की आहुती देने के बाद गहरे निद कुमकर्णी निद से सो गए थे या कुम के मेला में मोधी जी खो गए थे जो आज उनके पमद में आया है तो आपको लग रहा है कि कॉंग्रेस सियासी आसु नहीं बहारी इंकी पीड़ा वाजीब है यह आज आप हो के रादेतिक कंदे का इस्तेमाल तो नहीं क किसान कपड़ा कैसे पहन लिया किसान बड़े गारी में क्यों घुमता है किसान एसी में क्यों रहता है करेंगी जी आप इस लेंडर की बात है ना सर तो आप भी जाईए प्रिंका गांधी जी को भी बोले किसे लेंडर उठाएं वह भी सिलेंडर उठाएं पहले उनको पंडी जी को पनी बात रखने दीजेए प्लीज आप मत उठाइए था था यहं था आपको मांघाई पार्ट नहीं पड़ता यat लोग आम आदमी है फर्थ पड़ता है अब मुद्धा नदा जो है ना मुद्धे मुद्धा एक सेकंड उसको मुद्धा बनाईये मैं अना नहीं कर रहाँ हुसको इस पर अलग चर्चा कर लूगा एक सकेड़ पंडे जी अपनी बात रहिए और आप नूत पर हाठा लगे कि यूद अपना स्वाप्त कर लेजिए कि अधिरा हो कल रहा हो पर्शो रहा हो जदी एकी समस्या आई हो जबी अंदोलन में इसकी को लेकर के बाद कि अरे उनके पास जबाब क्या होगा कि देंगे जबाब आरते जनता पार्टी के लोग किसान मुद्दे पर जबाब दे नह सकते हैं तो कि किसान के घेखा भरम और जुमला देने का ताम जिस्तर का परधान मंत्री और पिसी मंत्री ने किया है तेस का जनता देख रहा है आप बोले तीजे ना उसका जबाब आने माले पूरी जी पूरी कर लेने दिजे आप जब बोलेंगे तक कोई बुश्पार नह कि ने किया रुक तो जाइए कि आज तक जब भी रहा हो इस मामले में आज जब भी आज किसान इस बात को नहीं पूरी तरीके से एक्सेप्ट कर पा रहा है हम लोग क्यों एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि शुरुआत में भी हम लोगों को इसी तरीके की बाते कही गई अपमानित किया गये कोई समस्य में थी हमें हर आज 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 तरगान वंत्री जी ने जो वापसी की बात की है उससाथ हर आपमान को भूल सकते हैं भूल गए हैं आज इस तबसे ब़ा जो प्रश्ण आ र इंदोलन प्रारम भूट उसी जिनसे मेंस्टी के गारेंटी की बात की जा रही की आज भी बात की जा रही है अब यह जिसे आपने कार कि अभी कब तक इसको चुनाओ तक हीचा जाएगा विशे चुनाओ ही नहीं है हम लोग को राइनेक्टिस दल के लोग है अभी शीट का पंडी जी लखीमपूर कौन गया था संजोता करवाने आपके बताया नहीं किया बोले है कि अलो कि अब सुनाई यह नहीं दे रहा है कि जी बोलिया ना लखीमपूर समझोता करवाने कौन गया था समझाओता अरे जब भी कितान भाईयों को जहां दिया उसकता हुई है तहां भी पहुंचा गया उसमें संज़ाओता विशय थोड़ी था वो समझ्या में हमारे भाईयों को पर गारी चाहाई गई थी हम लोग नहीं गयाए हमारे परिवार के बस्पी को नहीं गाने कहिए पर अब दोलन को कॉंग्रेस का हाईजैक करने की कोशिश कररें के अभी शेक वाट भी कैसी जाने क्योंकि कॉंग्रेस से गरेख ज्यादा अच्छा रहेगा हमारी बात हम अपनी पात करेंगे करें के हम कौगेस्ञा को लेना देना नहीं है वे लिए तो पर वादा मिलना चाहिए नमबर एक बार नमबर दूसरी बार और जो सबसे बड़ी चीज़ यह है कि जो इनके और भार्थी जन्ता पार्टी वालों को पर भरोसा इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप साक्षी महराज ने कहा कि जोगरत पड़ेगी तो हम दुबारा कादन ले आएंगे तो यह सो बाकिया बताते हैं कि यह दोरे चलित्र के मापदंड के लोग है इनकी कथनी और कथनी दोरों के अंतर है आज प्रदान मंत्री जी और ग्रह मंत्री जी जब हर जेगे से सीटे भार अदर यह जब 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 खिसांब्हाई बाजी की जा आ अटन वाजी उनको प्रद्राइब जा जा था तब तहां चेले गए ज़िए लोग है लगता विपक्ष की पीड़ा वाजीव है लगता आपको अब्सक्राइब को दरूर चाहुला जी किसानों का मामिया जो जाने के कागार को यह नजर आ रहा है लेकिन जो लोग आस अता पक्ष में जो लोग वीपक्ष में रहा हो के अंदर में इसाबो का ग्रोथ वेट उसी असर पर आया है अभी भी यादे कि 2004 से 2014 तक भी उसमें भी मन्मौन सिंह के सरकार में अभरी कल्चर ग्रोथ रोथ रोथ कि तो हजार बाइस तक में किसानों के डबल हो जाएगी मैंने आपके डिवेट में काई बार मंत्री जी ने अस्वफ दल्वाई कमीटी के बनवाई थी इसके लिए आपको 12% का अग्री करने के लिए और कहां पर चार परशंट के ग्रोथ वेट पहुंच पर रहे हैं सरकार के वर सब्सक्राइब का काम कर रही है और काम नहीं कर रही है ऐसे इसकिते में जो कुछ भी सफलता अब तक हासिल किया आपने बल पे हासिल किया अपने बड़े आंदोलन के बल पे हासिल किया जिस आंदोलन को लोने तबाब गांधुवादी तरीके से चला यह जब किसानों के हितों में बहुत काम किया है वह कह रहे हैं कि किसानों के हितों में तो हमने ही काम किया बीजेपी सरकार दे तो सिर्फ लूटने का काम किया देखें चावला जी मैं आकणों के साथ बात करता हूं आकणों के दिरिश्टी से अगर हम लोग देखें तो वह सरकार भी जोए कि फेल थी लेकिन हाँ यह जिरूर को होगा कि कांग्रेस अभी सवाल पूछा जाएगा लेकिन हां अबरी कंचर अब देख लीडिया उसमें क अबरी को बिशन पर लेकिन हैं तो आज जो आज चल गई है देखें अब के आपके अपकी सरकार एंडिया की फिर ऐसा इसा इस चीतु में किसानों की जुरगती क्यों है तो इसका जबाब कौन देगा आपको दो वाईस तक पर किसानों के आई को बनाना चाँ आपको दोग आपको क्या लगता है कि रास्ता निकलेगा कैसे अगर अगर सरकार में होते आप कह रहे हैं कि सरकार ध्यान नहीं दे रही है अगर आप सरकार में होते तो क्या करते ईद्धे hackers मोशीबत नहीं आता किसानों को इतना लंबा नलन करने का जरूबत नहीं परता क्योंकि व्यक्या हमार्य नेता रहूल गांदी जी जमीना दि ग्रहार उस्क पास कराने के लिए जिस से अंदोलन किया और जब भी अपने ही दिल को जिस तरह से लोगों को फार 2013 में अपना दिल पार दिये और उसको असंभाइदानी को पार गया माहराज माहाँ चोडता हूं स्वामी जी बहुत हो गया इतना मत करिये न गई इस चीज मैं बताना चाहता हूं करे मैंअ करके गए जिस तरह से लाटी का बोचार किया पानी का बोचार किया और उनको आतंगवादी खालिस्तानी करकर और साल भर के बाद नीज से जाग कर भारतिय जनता पार्टी सासन को अब सब्सक्राइब करने का काम मीडिया जिस तरह से आज उनका गोदी मीडिया बन कर दो है चुछ निया कुछ भी वे बोलती है गोदी मीडिया पूछ़ा पूछ़ लो पूछलो उन्नीस तो चुरासी पूछलो दिक्कत हो जाती है सवाल पूछ लो रामीला मैदान तो दिक्कत हो जाती है सवाल पूछ लो आयोध्या तो आपको दिक्कत हो जाती है सवाल लिखके फेशते हो क्या किया सवाल बस पूछा करो यहाप भी बीजेपी ने काओ कि तरह डिवेट छोड़के फाग जाएंगे जैस्वाल जी मैं तो यही कहुंगा कि देखें इसको चराशी के बंड़ा के लिए माननी पर्दान मंतरी जी जो उस पुमें टेथ हैं तो वह उन्हाने गलती सिकार की थी उस्पीश के लिए तो यह तो मामला रहा है थी तुबे तो यह इस्पीश को टाप प्रखी सकते हैं कि अभी वर्तमान सुनिये अभी वर्तमान में जो कंगना रनाओत के मुझ से मुखोड़ा बदल के जो बोला है जारे भारत के सोतंता सेनानियों को जिस तरह से बदनाम करने और जिस तरह से गांभी जी के छिलाप बोलना उसका आमलोगा जास्वारी यह उसका पुर्जार वि यह दिवेट का पूरा बिंदू ही खतर की जाँए तो यह कि विशाय से बात ने जो रहा ज़ा है यह त Вас पहुं आप के मुंतिया करता थाना पर चछर्चा करता हूं का नि करने के लिए आया हूं तरे देख लीजिए हमारा अंदोलन अभी भी जारी है और मैं इस्थंड में और आस्मान के नीचे बैठा हूं और बात कर रहा हैं आस्मान के नीचे में किसान के न्याई के लिए ही बैठा हूं और हमारे तीन-तिन सांसदे ही बैठे हुए है और पंज किसान के लिए हम लोग बैठे हुए हैं कि उनको एमस्टी बील के साथ पार्लेमेंट पड़ी यह क्या बहस हो रही है यह कंग्रा के मुझने पर चर्चा कर रहे हैं किसान के लिए हम लोग इस वाला थे बात करने आए यह आए तो पादी को प्लप्धी की बात अखी जाएगी ना पड़े नेताओं को स्वामी जी बिठाओ बड़े नेताओं को काजू किस्ता बढ़ाम ना खिलाओंगा दूद का घिलास भी फिजवादूंगा अपने बड़े नेताओं को बिठाओं लोगा अंदौलम में इस सर्धी में कि हम लोगों ने जाजू बेदाम खाने जिए उन्वाइब करता है उन्हों पहले आप पर नहीं करना चाहिए ने अटक गए इनको बताओं कर दो चुछ चोड़ा को मेरी वाथ तो लिए अपर राजचित के नाम पर खोड़ा को बेरी वाथ तो लिए आप तो लिए आप तो इसने को लिए यहां पर चाहिए यह कोई काजे की बास मेंगे सब्सक्राइब करना तो लिए कुछ था में गर में बेचिए कहा बटा हूँ अभी शेक वाज़ पई ये कौन सी सियासत हो रही है ये क्या मजाग बना दिया कॉंग्रेस के नेता हूं ने अरे स्वामिनाज जी दूसरा बोले बोलिये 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 बाद पहीं की बोलिये कि किसानों को किसी पार्टी के सर्टिफिकेट क्या हो सकता रही है नमबर दूसरी चीत चाहे समाजवादी पार्टी हो या कोई और हमारा काम है कि जो नहीं बेड़े लिताओं को बिठाइए आसमान के लिए आवाज उखाए और हमारी जिम्मेदारी बंगती है मैं इतना बात समझना चाहरा हूँ रहूलाल यह को कंग्रे का चच्चे पर आगए फिर मैंने इतनी बार बना कि आया कि कंग्रा मुद्दा नहीं है किसान के मुद्दे पर आखिर कर क्यों नहीं बहत होनी चाहिए किसान के मुद्दे पर सियासत क्यों नहीं होनी चाहिए रहूलाल किसानों के मुद्दे के बात होनी कि और किसानों ने एक तरह सी बेस में बड़ी लाद्पुन लिए लडाई खड़ी थी है आसान चेज़ महीं है कि पिछले 26 महंबर से बड़ी आखिरा अधी आधी अब 1 वर्स पुरा करने जा रहा है रहा है ये एक वर्स पुरा करने जा रहा है ये आख वर्स बर्ष को जोग देता थी इस अन्दलन के अभी और ये यंदी अभी हो जाती है और जो तमान कुरूरता रखतार ने बरती है, चाहते हैं सर्कान ने चाहरा जी सर्कान ने और लेकिए कुरूरता बरता को लगती ही बड़ा लोगों का जो बयान आएं आप देख लेजिए घर्योना के मुखनतरी खंटर जी का बयान कि किसान अंदोलन अब खत्म कैसे होगा आपको क्या लगता है किसान अंदोलन खत्म कैसे होगा तिलगी मैं एक चीज इसपस्ट करना चाह रहा हूं बिलकुल जिस तरह से कांग्रेश के प्रवक्ताओं ने डिवेश को जो है गुमा कर पूरा समय खराद कर दिया अगर मुल्सyttности बात पर बात करनी थी जो वहाँ से दलीब दे रहे हैं ति हम घरने पर बैखे हैं और तीहेंसान सदों काinar स्धार किसान के दर्ना रहे हैं यह तो फसाती है यह किसान है राज लेता है अगर सरकार के खिलाब बैठने तब लिए ना लिए प्रदान बंदू की ने लिए लेकिन हमें पता है कि इनका हमें सामना करना है ये लोग कभी नहीं मान सकते ये खतम हुए इस देश से और मिटे हैं इस देश से तो हर परियतन करेंगे हर साधिस करेंगे कि है आप साथ कहा है और भी आपसिषान प्लम्साड नहीं को लेगी उछाराकर कि कि आप लेगमेश हैं और चुराश्री पर चुरते हैं 37 वर्सव तक क्या कि आप्रियाaster थी तो मौरी जसा जो भी इसको बदमने के दिए फरियास साथ लेकिन आप लोगों ने इस माहत प्रिया उन लोगों को पर्ग लाया फिर भी हम संबान के साथ एक मर्कों तक खिसानों के लूप से जिनका किसानों से जानना चाहिए वह जो लोग इनकी वो तोड़ ने रहे हैं अबने सिद्व स्रापत की वजे से अरे आपने क्या जा जिन्दी में राम द्यांजी के साथ क्या हुआ था पूर पर आएंगे किसानों की जो शहीद हुए है में पर आप को जो भीट नहीं देरें ता इस बातिक तर्फ हैं आपको प्रमक जी आपको इसमार क्नों अने पहले आपको करो इंको आपको सहीद की दिदाने को जो यह अगर आप इसनी मंदर में चैनल को बैट कर बात करते हैं सब्सक्रस. एक करोड़ एक मुआफ़े की मांदा बारूंगानदी कर रहे हैं पर लकीछाए के इन्हों ने रोड बना है इतने बना हैं लो कूछने चाहता हूँ। बताया है इम आप हो बाताicopत बाता करेंे kings nữa तो अमसे आपने तो भारत के स्थैनिकों के सर्फ पाटिक्टाच देजिए आपकर वीडियों नहीं आप माफी चाहूंगा उसके लेकिन एक बात अभी शेक वाजपई अभी शेक वाजपई पंजाब के मुख्ते मंत्री कह रहे हैं हम स्मारक बनवाएंगे इनकी यही तो हमा के कलित वारी मां है इसी तो बात में सुनला करें विर्फ से जावाज कर दे जो म Jáu सोगर करकर यह प्रिवार के लोगों की था जा अवरні के लिए नज वह बात काहिए हमने में तो बात प्र joue सब्सक्राइब कर देते हैं मैं तो आकड़ों पर बात कर रहा हूं सब्सक्राइब कर देते हैं अगर मैं गलत हूँगा तो आप बताईएगा ये कौन सी सब्सक्राइब करते हैं कर्दमाफी की बात होती है सवाल ये खड़ा होता है कि 11.5 लाग की सब्सक्राइब कैनेडा की सरकार देती है अपने किसानों को साड़े साथ लाग की सब्सक्राइब की जो है वो जापान के किसान को मिलती है मैं प्रती किसान की बात कर रहा हूं और हमारे यहां साड़े 15,000 रुपे हिंदुस्तान में हम जितने कॉर्परेट घराने हैं उनकी NPA जो है राइट ओफ पे कर लेते हैं हम वापिस ले लेते हैं लेकिन किसानों को सब्सक्राइब की बात आती है तो फिर हम कहते हैं कि भाईया खजाने में कितना खजाना नहीं है हम नहीं कर पाएंगे किसानों के लिए यह इस विशे पर बहस और चर्चा क्यों नहीं होती है फिर आजयते कंगना पर और हम सवाल पूछते हैं तो बोलते हैं कि को गोधी मीडिया मोधी मीडिया पता नहीं कौन कौन सी मीडिया जिस तरह से भारत में कंसे तो अभी हम लोग अगर देखे तो 15 लाग क्रहों से जएदा जो है कि सरकार ने उद्योग पतियों के रही तो इसकी है उनको अस्तरों से सब्सुदी के रूप दे लिया दिया है यहां जब कुसानों को सब्सुदी देने की पात होती है तो सब ल जाना चारे हैं जाना चारा है तो आप ही बनवाई यह समारा कौन रोक रहा है तो अधिस गर सरकार हमारी अधिर राजियू गांधी न्यायोजना के ताहत जो किसानों को रिल माप और किसानों को जो सब्सीडि दिया है किसानों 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 ने पहली बर संगतित हुए बहुत जबरदा सुपते संगतित हुए किसानों के साथ एक पहसे उनका आवाज मिलानी चाहिए और सरकार को अपनी कुम करने में दे चोड़ लेनी चाहिए जिस भासा का पर्लोग परमुजी करने है वह सरवखा अनुपलुक्त भासा है अगर सतर साल पे किसीने कुछ नहीं किया तो उसके लिए उसमें जनता ने उनको सबक दे दिया है अभी आप सकता में आपकी जिम्वारी आप अपने जिम्वारी से नहीं भाग सकते और अभी भी अगर मानिक प्रधार मंतरी कहता है कि इस तीमों कानूं जी ताले इसमें हमें हटाया है यह अभी अभी मैं अभी मैं सौमी जी बताऊंगा आपको एक कहानी साथ साथ साल में MSP को लेकर किसी ने चर्चा नहीं की अभी शेक वाजपई तो फिर यह सियासत नहीं हो रही तो क्या हो रहा है मीटिंग हुआ था उसमें पहला प्रस्ताओ था MSP पर लागू किया जा हूँ की तो फेसर राम गुपाल जी ने बाकाइदा इस पर चर्चा करने के लिए प्रस्ताओ भी बेजा हुआ था लेकिन सरकार जागी नहीं है और जैसा की राहुर जैसा की राहुर जी ने कहा था म कर दिन भाती जंता पार्टी के सरकार ने आखिर कैसे कम वह दिये कितने लोगों को आखर चलते हैं मुझे आखरी सवार पूछ रहूं पिर इस डिबेट को खत्म कर रहा हूं स्वामी जी स्वामी जी सिर्फ स्वामी जी का ओडियो रहेगा स्वामी जी मुझे एक बाद बताईए आपने कहा कि तुम ये मीडिया हो वो मीडिया हो मैं तो ठोक बजाकर किसानों के मुद्दे पर चर्चा करता हूँ मैं ठोक बजाकर महेंगाई के मुध्व पर चर्चा करता हूं बहस नहीं करता हूं मैं आवाम के हर मुध्व को ठाने की कोशिश इस मंच के जरी ये करता हूं सिर्फ मुझे एक उत्तर दे दीजिए अभी आप आपको समझ में आगया होगा ये वो वाला मसला नहीं है मुझे सिर्फ एक आपने किसानों के हित में बहुत काम की किसानों के हितों में तमाम काम किये जो दावे आप लोग करते हैं मुझे आज तक बता दिजिए समस्या का एक समधान था जितनी सरकारे रही जितने प्रधान मंतिर रहे किसान आयोग का गठन किसी सरकार ने क्यों नहीं किया किसान आगयोग का गठन होता तो क्या ये समस्याय खड़ी होती क्या इसके लिए आप दोशी नियाई स्वामी दी अब भोलिए किसान आयोग का गठन क्यों नहीं हुआ? आपकी सरकार में किसान आयोग का गठन क्यों नहीं किया था? उसमें कई सरकार आई गई उस 70 साल की बात जो करते हैं उसमें अटल्ड गरत सवाल पूछा इंसे? किया है, कि किसानों के हीं काम किया तो किसान आयोग का गठना अच तक क्यों नहीं हुआ? यह उसमाल क्यों नहीं पूछे जाते? इसलिए आप जो करें वहा है, वह भेजा हो है. अब यह कमिया हो नारे अच्छा जा जा रहा है अभी शेक वाजपई बनाओ जब बनाओ की तमाम आयों गठित किया जा सकते हैं तो फिर किसान आयों का गठन क्यों नहीं हो सकता अभी शेक वाजपई यह मुद्दा बनाओ उत्रा ही मुद्दा मेंगाई के लिए भी होना चाहिए उत्रा ही मुद्दा बेरजगारी के लिए भी होना चाहिए नहीं है कि इसको पॉट मिस्टि अवाइड दिया जा रहा है वाइप लगार करेंगे किसानों को नहीं दिलाने के लिए बात करेंगे अब लगार कि तो पर आती है यहीं तो कहा किसान आयोग क्यों नहीं बनता कि यहीं बनता किसान अब सवाल कही है सवाल कही है मसला सियासी हो सकता है लेकिन किसानों के हित में काम किस ने किया किसानों का आज क्या यह हाल होता जरा सोच कर देखेंगे बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी आपका भी अभिशेक जी आपका भी रहुलाल आपका भी और धविडियो चला गया आरायोफ थिजए प्रुवार्छ झालत के प्रवार जो पुट है जो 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 आए जो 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 एफ है जो जो एफ है प्रुटमा था जो कोग़ाओ कि में जो एफ